Welcome friends, मेरे चैनल Information Technology में आपका स्वागत है फिर से। उम्मीद है आप लोग सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा ही हूँ। आज हम बात करने वाले हैं कि computer को सेफ कैसा रखा जाए। आपके computer का कोई भी यूज कर सकता है, तो उस यूज को कैसे रोका जाए। मान लीजिए आप किसी घर में घर में हैं या किसी और जगह हैं, तो घर में भी कोई आपके computer को कुछ बच्चे, मान लीजिए आपके ही बच्चे छेड़े नहीं, उस computer को कोई एक्सेस नहीं कर ले, तो उस चीज़ के लिए एक छोटा सा है काम, हमको password लगाना होता है। आप सभी जानते हैं password काम क्या आता है, तो उस password को कैसे लगाते हैं Windows 10 में, वो मैं आज बताने वाला हूँ। छोटा सा टिप्स एंड ट्रिक्स है, लेकिन आप यूज जरूर करें ताकि आपके computer को कोई भी आपकी परमिशन के बिना छेड़े नहीं। तो देखिए कैसे लगाते हैं password.
अब देख रहे हैं हम दोस्तों कि Windows 10 में password kaise lagate हैं ताकि अपने computer को प्रोटेक्ट किया जा सके किसी के अनऑथेंटिक यूज़ से। तो उसके लिए आपको कहाँ जाना है, यहाँ स्टार्ट पे जाना है। स्टार्ट पे जाने के बाद आप टाइप करना control, C O N T R O L. जैसे ये कंट्रोल टाइप करेंगे, ये कंट्रोल पैनल एप्लीकेशन यहाँ दिख जाएगी आपको, ठीक है। ये कंट्रोल पैनल एप्लीकेशन दिख जाएगी, तो उस पर क्लिक करना है आपको कंट्रोल पैनल पे, और यहाँ ऑप्शन दिखेगा यूज़र अकाउंट। तो इस जगह मत क्लिक करना, आपको कहाँ करना है, चेंज अकाउंट टाइप, इस जगह क्लिक करना है। ऊपर वाले पे क्लिक करोगे तो गलत जगह पहुँच जाओगे। आपको कहाँ जाना है, चेंज अकाउंट टाइप। तो यहाँ पे जाके क्लिक करना है आपको, और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको फिर यहाँ क्लिक करना है। कहाँ पे, ये जैसे ये दिख जाएगी विंडो आपके, इस विंडो पे आपको यहाँ क्लिक करना है। तो यहाँ क्लिक करते ही खाली जगह है, ऐसे लगता है कि जैसे खाली जगह है, लेकिन खाली जगह नहीं है ये। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये ऐसे आ जाएगी, और यहाँ आ जाएगा फिर क्रिएट ए password. अब यहाँ आप अपना password टाइप कर दीजिए कोई भी। ये मैंने password टाइप कर दिया है, ठीक है। और यहाँ आप अपना password हिंट दे दीजिए। ये मैंने password हिंट दे दिया है, ठीक। और मैं ये अब कर देता हूँ क्रिएट password. ये मेरा हो गया सिस्टम तैयार। अब अगर मेरे computer को, मेरे को खुद को भी एक्सेस करना होगा तो मुझे इसमें password डालना होगा, और इस तरह से हम अपने computer को सेफ रख सकते हैं। अब आप जब भी साइन आउट करेंगे या जब भी computer को रीस्टार्ट करेंगे पावर ऑफ होने के बाद, तो ये आपसे password मांगेगा, तब आपको यही password देने हैं जो आपने अभी टाइप करके लिखे हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे चैनल को लाइक एवं Subscribe करना ना भूलें। आपको Windows 10 से संबंधित कई टिप्स एंड ट्रिक्स देखने को मिलेगी।